Welcome back, वापस आ चुके हैं हम और मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जब हम बच्चों की बात करते हैं तो बच्चों की बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जिनको उजागर करना बहुत ज़रूरी है। एक ऐसी इंक्लूसिव पहली एग्जीबिशन हुई आ, बच्चों के काम की जो कि हुई art house by Sarwat Gilani पे, और इसमें ये देखा गया कि जो अंडर प्रिविलेज बच्चे हैं, जो स्पेशल बच्चे हैं, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की। उन्होंने मोन्टाजेस बनाए, कोलाजेस बनाए उन मॉन्यूमेंट्स की जो पाकिस्तान में हैं, उन्होंने ब्लॉक प्रिंटिंग पर काम किया, उन्होंने उर्दू कैलीग्राफी पे काम किया। हमने एक छोटा सा पैकेज तैयार किया क्योंकि मैं गई थी उसको एंजॉय करने, देखने के लिए, और वो आप देखिए। उसके बाद हम ब्रेक पे जाएंगे और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम आपको मिलवाने वाले हैं आ, एक ऐसी खातून से जो कि राइटर हैं, ट्रांसलेटर हैं, उन्होंने बुक्स लिखी हैं, रिसर्चर हैं और क्या क्या किया है उन्होंने, हम आपको बताएंगे ब्रेक से वापस आने के बाद। अभी पैकेज देखते देखते ब्रेक पे चले जाइए। अस्सलाम वालेकुम, मैं आज आई हुई हूँ art house by Sarwat Gilani की इंक्लूसिव पहली आर्ट एग्जीबिशन में, जिसमें आप काम देखेंगे ना सिर्फ उन बच्चों का जो कि प्रिविलेज्ड है, बल्कि वो बच्चे भी जो अंडर प्रिविलेज्ड हैं, जो स्पेशल नीड्स के बच्चे हैं। बहुत ही खूबसूरत यहाँ मैं मैंने तो काम अभी अंदर एंटर होते ही सबसे पहले देख लिया था। मैं आपको दिखाना चाहती हूँ यहाँ पे ब्लॉक प्रिंटिंग का काम, इसके अलावा हेरिटेज पे खूबसूरत सी चीज़ें बच्चों ने बनाई हुई हैं, art and craft, Urdu calligraphy यहाँ पे है। आप अपनी आंखों से देखेंगे ना जब, तो आपको यकीन होगा कि this is so artistic, this is so beautiful. So बहुत कर लिए मैंने बातें, अब टाइम है आपको उस इंसान से मिलवाने का जो कि ये जो सारी चीज़ें आप देख रहे हैं इसके पीछे जो माइंड है, जो इंसान है, उनकी तरफ मैं जाने लगी हूँ। सरवत गिलानी, हाय, कैसी है?
और good, thank you so much for coming.
Thank you so much invite करने के लिए और ऐसा कुछ करने के लिए। सरवत सरवत आम, मैं आपसे वैसे पूछ चुकी हूँ पहले, लेकिन आप अगर हमारी ऑडियंस को बताएं कि यही क्यों, बच्चों के आर्ट को अप्रिशिएट करना ही क्यों?
Hmm hmm I think बड़ों का आर्ट तो रोज़ अप्रिशिएट होता है और बहुत ज़रूरी है कि हम uh, बच्चों को ये सिखाएं चीज़ें uh, जो हमारे कल्चर को, हमारे ट्रेडिशन को, हमारे इन्वायरमेंट को सेव कर सकती हैं। जैसे इस वक्त हम रिसाइकलिंग पे बहुत बात करना चाहते हैं because throw away culture का मतलब नहीं पता कि हमने एक दफ़ा पहना कुर्ता, उसकी पिक्चर आ गई इंस्टाग्राम पे, तो अब वो किसी को दे दे because अब तो वो यूज़ में नहीं है ना, अब कैसे उसको यूज़ करें। तो ये कल्चर को ख़त्म करना है, इस माइंड को, इस आइडियोलॉजी को ख़त्म करना है एंड it's very important. तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे दिखाया कि आप जूते के डब्बे, दूध के डब्बे, इन सब चीज़ों से कितनी इंटरेस्टिंग इंस्टॉलेशंस बना सकते हैं। um, ये uh, हमारा जो कैन का मटेरियल है, which is the most dangerous material because ये रिसाइकल नहीं होता। इससे हमारी दुनिया बनी हुई है। इस वक्त हमारे एनवायरनमेंट uh, को ये किस तरह अफेक्ट कर रही है, ये आपको रिप्रेजेंटेशन बताइए।
ये पूरा एक टीम का काम है। यहाँ जहाँ जब स्टार्ट हुआ उसमें स्टाफ रिक्वायर्ड होता है, टीचर्स बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो मैं सरवत से पूछना चाहूँगी कि यहाँ पे कौन कौन से टीचर्स हैं, वो क्या क्या सिखाते हैं?
I have a staff of eight seventeen people और uh, हर कोई अपनी फील्ड uh, में एक मास्टर है।
Hi guys, my name is Seerat Jafri. I'm the director here. Let me show you around.
Yes,
So you already saw the arts and crafts room. That's where the exhibition is happening. अच्छा, हम थोड़ा आगे चलते हैं। हमारे पास ओवरऑल मेरे ख्याल से कोई पांच क्लासरूम्स हैं।
ठीक है।
तो we have different programs जो हम बच्चों को ऑफ़र करते हैं। उसमें थेरेप्यूटिक, क्रिएटिव, टेक्निकल और कॉम्बैटिव स्किल्स हम सिखाते हैं।
हाँ,
ये हमारा yoga and taekwondo self defence का वो है, स्टूडियो है। जी
ओके, सो यहाँ योगा होता है, टाइक्वांडो होता है।
जी, यहाँ पे सेल्फ डिफेंस है जिसमें हम टाइक्वांडो सिखाते हैं और वो है योगा एंड माइंडफुलनेस।
Okay,
म्यूज़िक में हम सिखाते हैं कीबोर्ड, गिटार, सिंगिंग और वायलिन। वायलिन रिक्वेस्ट बेस्ड है, जिसने वायलिन सीखना होता है वो वायलिन सीखता है। लेकिन सबसे मेरे ख्याल से फेमस इस वक्त हमारी गिटार की क्लासेस और कीबोर्ड की क्लासेस चल रही हैं। रोबोटिक्स एंड कोडिंग, तो यहाँ पे बेसिकली छोटे बच्चों को मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ये बहुत बेसिक लेवल पे सिखाया जाता है। तो बच्चे जो हैं वो डिवाइसेस को जोड़ के उनको रिमोट कंट्रोल के साथ जोड़ के हिलाते हैं, रोबोट्स बनाते हैं बेसिकली। साथ उनको कोडिंग भी सिखाते हैं।
interesting, which is the future.
It is absolutely the future because I think it's very important for young children, because हमारे ज़माने में ये नहीं था आयशा।
बिल्कुल,
Nobody taught us कि रोबोटिक्स क्या चीज़ होती है, कोडिंग क्या चीज़ होती है, and we honestly feel coding is the future. जब वो यहाँ आते हैं उनको बेकिंग की क्लास इतनी <laughs> फैसिनेट कर रही होती है बॉयज़ को, तो वो सारे बेकिंग में चले जाते हैं।
जो कि बिल्कुल सामने है, हम आपको भी दिखाते हैं।
हाँ जी बिल्कुल।
यहाँ पे बेकिंग, बच लड़के लड़कियाँ, you know Privilege, under privilege, यहाँ पूरी एक डाइवर्सिटी है uh, बच्चों की जो सीखते हैं।
हम्म
ये इनके एप्रन्स हैं, प्रॉपर बिल्कुल सही से सिखाया जाता है, like all the dos and don'ts.
बिल्कुल, ये हमारे छोटे से एप्रन्स हैं जो हमारे स्टूडेंट्स पहनते हैं, पहन के बेकिंग करते हैं, कैप्स भी पहनते हैं।
Little chef,
Cleanliness and hygiene is number one priority.
yes.
So especially in today's time when you know so many different viruses and bacteria have been spread all over Karachi, और बच्चों से तो बहुत बहुत जल्दी लगता है, तो हम we make sure that they understand cleanliness. Then we also teach them table etiquettes कि प्लेट कहाँ जाती है, कांटा कहाँ जाता है, स्पून कहाँ जाता है, ग्लास कहाँ जाता है। सो they also understand बैठते कैसे हैं टेबल पे, dining etiquettes basically.
Uh, ये टेबल है यहाँ पे एंड इसके अलावा जो है वो बच्चे सारे you know surround करते हैं टीचर्स को, साथ में खुद से पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं, एक्टिविटी कर रहे होते हैं। So guys, this was from Art House by Sarwat Gilani. यहाँ पे हमने जो है वो एग्जीबिशन देखी, इसके अलावा डिफरेंट जो एक्टिविटीज़ होती हैं जिसमें बेकिंग थी, जिसमें um, जो है वो आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स है, जिसमें म्यूज़िक है, जिसमें रोबोटिक्स है, जिसमें सेल्फ डिफेंस है, योगा है, मेडिटेशन है। Am I forgetting something?
I think that's uh, pretty much it.
Yeah so अगर आप कराची में रहते हैं, कराची आएँ तो इस जगह को ज़रूर एक्सप्लोर कीजिए। This is me Aisha Abrar signing off और वेल I hope कि आपको ये आज का हमारा जो segment था वो बहुत अच्छा लगा होगा, एग्जीबिशन को आपने अप्रिशिएट किया होगा, एंजॉय किया होगा। मिलते हैं आपसे कुछ टाइम के बाद।